स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पर। साथियों, UP triple S C vandaroga भर्ती जो एग्ज़ाम है, जो 30 अप्रैल को यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा फिक्स किया गया है, उसी के संबंध में एक आपको मालूम है कोर्ट केस हो गया है। उसकी जो कोर्ट केस का हियरिंग है वो उसका डेट आ गई है और उसकी जो कोर्ट केस लिस्ट किया गया है वो सतासी नंबर पर लिस्ट किया गया है। अब देखो, इस कोर्ट केस से कितना इफेक्ट पड़ेगा ये तो वक्त बताएगा, लेकिन आपका एग्ज़ाम 30 अप्रैल को ही जो समय दिया गया यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा उसी समय पे होगा, ये आप मान लेना। इसमें कोई भी तब्दीली नहीं की जाएगी। कोर्ट केस पहले भी चले हैं, लेकिन जो यूपी ट्रिपल एस सी चाहता है, सरकार चाहती है, वही होता है। ये कोर्ट केसों से कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा इस पर, ठीक है। तो आपकी जो सुनवाई होगी हो जाएगी, होनी होगी हो जाएगी, नहीं होगी नहीं होगी, ठीक है। वो तो कोर्ट केस चलता ही रहेगा, लेकिन आपका जो पेपर है, एग्ज़ाम है, वो तीस अप्रैल को ही होगा। और अभी ऑफिशियल नोटिस सारे दिखा दूंगा मैं। दूसरा, आप जो फीस जमा करने का है, कल यूपी ट्रिपल एस सी में मीटिंग हुई थी, उसके बाद नोटिस जारी कर दिया गया था, तो आपकी फीस जमा करने का भी नोटिस आ गया है। तो सारी चीज़ें मैं एक एक बार दिखाता हूँ। सबसे पहले दिखाता हूँ कोर्ट केस की न्यूज़ जो है, कोर्ट केस का ऑफिशियल स्टेटस। देखो साथियों, ये हमारा जो कोर्ट केस है, ये तुम्हारा नंबर है तीस चार सौ उनसठ और यह कोर्ट नंबर कहेंगे ये छप्पन पचपन, ये वाला कोर्ट केस है, इलाहाबाद बेंच में है और इसको तीन अप्रैल को इसकी सुनवाई होनी है। अब देखो, देख सकते हो सीरियल नंबर कितने पे, सत्तासी नंबर पे ये लिस्ट किया गया है, ठीक है। तो सत्तासी नंबर पे इसकी सुनवाई होगी। अब देखो, जैसे मैंने बताया कि इससे कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा, आप अपनी तैयारी करते रहिए और आपका पेपर समय से तीस अप्रैल को ही होने वाला है। तो आपने देख लिया होगा, ये है तुम्हारा ऑफिशियल नोटिस जो जारी की गई है इलाहाबाद हाई कोर्ट की तरफ से। तो ये फ्रेश लिस्ट में है, पहला केस फ्रेश लिस्ट में ही होता है। तो सत्तासी नंबर पे आपकी सुनवाई होगी थर्ड अप्रैल को, ठीक है साथियों। और जैसे भी अपडेट होगी थर्ड अप्रैल को मैं आपको दे दूंगा इस चैनल के माध्यम से। देखो साथियों, कल ही अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से कल इसकी नोटिस जारी कर दी गई थी vandaroga भर्ती के संबंध में। कल ही इसकी मीटिंग हुई थी, कल ही नोटिस जारी कर दी गई थी। अब आप देख सकते हो जो उसने वही दिया है, कुछ ज़्यादा इसने कुछ है नहीं इसमें, बस ये देख सकते हो कि जो अभ्यर्थियों का परिणाम दिनांक तीन तीन दो हज़ार तेईस को प्रकाशित किया गया था एवं आयोग की सूचना ये है एक सौ पच्चीस ऑब्लिक जीरो दो दो हज़ार तेईस दिनांक सत्ताईस तीन दो हज़ार तेईस के माध्यम से प्रश्नगत विज्ञापन के अंतर्गत मुख्य परीक्षा तीस चार दो हज़ार तेईस को आयोजित किए जाने के संबंध में सूचना अपलोड की गई है। और आपको जो मुख्य परीक्षा में बैठना है, अब देखो ओबीसी और अनारक्षित के लिए दो सौ रुपये की फीस रखी गई है, अनुसूचित जाति एससी एसटी के लिए अस्सी रुपये का फीस रखी गई है। तो जो भी अभ्यर्थी अपने जैसे आप कट ऑफ में थे तो आप वेबसाइट पर जाइए और वहीं से अपना फॉर्म क्लिक कीजिए और मुख्य परीक्षा के लिए फीस जमा कर दीजिए। आपकी परीक्षा तयशुदा समय पर 30 अप्रैल को ही होगी। कोर्ट केस के संबंध में 3 अप्रैल को सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है, कि सुनवाई हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी, वो भी मालूम पड़ जाएगा। नहीं सुनवाई होगी तो अगली डेट मिल जाएगी और कोर्ट केस में कोई ज़्यादा परिवर्तन नहीं होगा। पर यह मान लीजिए कि हाँ, आपको जो समय है 30 अप्रैल का आपको पेपर होगा। अगर आप बहुत सीरियस हैं तो अच्छे से तैयारी कीजिए अपनी और फीस जमा कीजिए और 30 अप्रैल को आपका पेपर होने वाला है। ठीक है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बस आपको मैंने सारी नोटिफिकेशन दिखा दी, ऑफिशियल स्टेटस दिखा दिया कोर्ट का। ठीक है, तो यही है। और साथ ही पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो Subscribe करके रखो। ठीक है साथियों, धन्यवाद।